है ना, वो क्या रहने वाला है वो भी अपन इस सेशन में जानने वाले हैं। इसके बाद अगर आपकी इसमें जॉब लग जाती है लकीली और बहुत ही मेहनत से आप क्योंकि इस चीज़ को प्रिपेयर करने वाले हैं, तो आपकी जॉब प्रोफाइल क्या रहने वाली है, क्या क्या काम आपको करना पड़ेगा, कहाँ कहाँ पर आपकी पोस्टिंग हो सकती है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं इस सेशन के साथ, पूरी जानकारी लेते हैं अपन कि क्या है ये सब चीज़ें और किस तरह से हम इसमें मोटिवेट। देखिए, पहली चीज़ तो जो है वो आप सबके सामने है ही कि अपना ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो गवर्नमेंट ने रिलीज़ किया है और ये रिलीज़ डेट भी आपके सामने यहाँ पर है अवेलेबल। 25 तारीख को ये रिलीज़ हो गया था। 25 तारीख को रिलीज़ होने के बाद भी अगर आपने नहीं भरा है इसको, क्योंकि आ गया था डेट भी कि 1 फरवरी से 1 मार्च तक अपन इसको फिल करने वाले हैं, तो इसको एक बार देख लेते हैं। इसमें बस नॉलेज की बात यही है कि 216 वैकेंसी, सब कुछ सबको पता होगा, और 216 से हमें लेना देना भी क्या है, हमें तो सिर्फ एक ही चाहिए। तो इस एक पोस्ट के लिए ही आपको क्या करना है, तैयारी करनी है। तो इसी के इर्द गिर्द अपन बात करने वाले हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो एक चीज़ आपको दिखाई देगी कि इसमें जो है आयु सीमा में कितनी छूट मिलेगी। तो आयु सीमा में जो छूट मिलने वाली है वो 5 साल, 10 साल और 5 साल, और किसी किसी में तो आयु सीमा है ही नहीं, ये निर्धारित किया हुआ है। विधवाओं के लिए कोई यहाँ पर आयु सीमा नहीं है, वो अधिकतम कोई आयु सीमा नहीं, वो इसको इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी की डिटेल्स आपको पहले से ही पता है। इन चीज़ों में ज़्यादा समय बर्बाद ना करके उन चीज़ों की तरफ चलते हैं जो अभी तक किसी ने डिस्कस नहीं किया आपके साथ, और अगर डिस्कस करते तो आपका मोटिवेशन का लेवल कुछ और ही होता। ठीक है, तो एक बार आयु सीमा को आप देख लीजिएगा और शैक्षणिक योग्यताएं यानी कि आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए उसके बारे में तो आपको पता ही है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, देखिए यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं, इलेक्ट्रिक नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन है। इलेक्ट्रिक वाले बच्चे इसको इग्नोर कर दें, बाकी MCA है ही सही और सारी चीज़ें आपके पास B वगैरह है ही सही। नेक्स्ट चलते हैं, तो अभी नेक्स्ट नहीं जाना था वैसे, ठीक है। अब इसमें सिलेबस और एग्जाम पैटर्न की बात करते हैं तो सिलेबस और एग्जाम पैटर्न में आप बस ये देखेंगे कि जो पेपर होंगे वो दो पेपर होंगे यहाँ पर, पेपर 1 और पेपर 2, दोनों ही पेपर एक ही दिन में होंगे। मेरे पास कई सारे बच्चों के मैसेजेस आए थे कि मैम आप मुझे इतना बता दीजिए कि ये दोनों पेपर क्या एक ही दिन होने वाले हैं या फिर नेक्स्ट डे होने वाले हैं या फिर किसी टाइम ड्यूरेशन के गैप में होने वाले हैं। तो मैं बता दूं आपको ये एक ही डे होंगे, सेम डे ये वाले पेपर होने वाले हैं आपके, सेम डे ही होंगे। मार्क्स जो है वो 100-100 मार्क्स रहेंगे, 2 आवर्स यानी कि 120 मिनट में आपको एक पेपर को कंप्लीट करना होगा। और हाँ, इसमें जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस है वो कितने आएंगे इसकी गारंटी कोई नहीं दे सकता, क्योंकि अभी तक जितने भी लोगों ने एनालाइज किया है इस चीज़ को वो 2013 के पेपर के बेसिस पे ही किया है। तो उस वक्त जो यहाँ पर पेपर आए थे 100 मार्क्स में वो 120 ही क्वेश्चन थे, यानी एक मिनट में आपको एक क्वेश्चन करना था, 1-1, एक मिनट में एक क्वेश्चन करना था, ठीक है। फिर इसमें दो अपने एग्ज़ाम दो जो पेपर आए थे उन पेपर के बारे में भी थोड़ा बहुत जान लेते हैं। बहुत ही इन्होंने ऑलरेडी दिया हुआ है तो ये कोई सिलेबस एक्स्ट्रा डाउनलोड करने की नीड नहीं, फिर भी अगर आपको चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी जिसमें पूरी PDF का लिंक आपको मिल जाएगा। और आप देखेंगे कि PDF में और कितने एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है जो और किसी ने शायद आपको नहीं दी होगी। रीजनिंग और न्यूमेरिकल एनालिटिक्स की बात, यानी कि अगर अपन सिंपल सी बात करें तो अपन एक पार्ट इसका ले लेते हैं रीजनिंग, ठीक है, एक अपन ले लेते हैं यहाँ पर जीके और करंट अफेयर्स, CM मैं उसको लिख रही हूँ, करंट अफेयर्स। ये दोनों चीज़ें सिर्फ 10-10 मार्क्स की ही आई थी। इन 10 मार्क्स को भी कैसे उन्होंने डिफ्रेंशिएट किया था वो भी हम आगे बात करने वाले हैं। फिर इन दोनों के अलावा यानी 20 मार्क्स के अलावा जितना भी पेपर है 120 और 120 मार्क्स, मतलब कितने ज़्यादा हो गई है, 240 मार्क्स में से सिर्फ 20 मार्क्स किसके हैं, अपने रीजनिंग के और जीके के हैं। तो कोई ऐसा पर्सन है मेरी तरह जिसको जीके और रीजनिंग से ज़्यादा मतलब नहीं है, और वैसे तो खैर रीजनिंग तो आपकी अच्छी होगी सही अगर आप इस पेपर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो, फिर भी मान लीजिए रीजनिंग और जीके में किसी को इंटरेस्ट नहीं है तो ये 20 नंबर के लिए वो इसको टेंशन ना ले, मतलब छोड़ सकता है, आराम से छोड़ सकता है 20 नंबर के लिए। ओके, फिर अपना है technical part, database management system, data communication and computer network. Paper second में भी देखेंगे हम तो सेड है अपना सिस्टम एनालिसिस एंड डिज़ाइन। अब कुछ कुछ जो कंफ्यूजन रहता है वो ये है कि सिस्टम एनालिसिस एंड डिज़ाइन जो सेड पार्ट है अपना और जो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग है, क्या वो दोनों सेम ही है? तो यस, बिल्कुल सेम है। सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इसी का पार्ट है, सॉफ्टवेयर एनालिसिस एंड डिज़ाइन का इसी का पार्ट है, तो वो इसी में इंडल्ज है। फिर उसके बाद आता है अपना प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट। प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट्स में कौन कौन सी चीज़ें आती है? मेनली इसमें है जावा। जावा को आप भूल मत जाना, जावा को हमें बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है। और जावा के अलावा यहाँ पर है इंट्रोडक्शन टू JSP और .NET, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे, लेकिन मेजर पार्ट जो इसमें रहेगा वो जावा का रहेगा। नेक्स्ट चलते हैं इसको, ठीक है। अब एग्ज़ाम डेट की बात करते हैं तो अब तो आपके मन में क्लियर आइडिया है कि एग्ज़ाम कब होने वाला है। कब होने वाला है? 6 तारीख को एक अनाउंसमेंट हुआ था, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था कि programmer 2024 का जो एग्ज़ाम होगा वो 27 तारीख को होगा। 27 तारीख इस दिन है हमारा संडे, संडे है इस दिन हमारा, तो 27 तारीख को हमारे एग्ज़ाम होने वाला है, तो आप इसके लिए प्रिपेयर रहें। इसका इस तरह से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो रिलीज़ हुआ है वो भी आपको वेबसाइट पे मिल जाएगा। वेबसाइट पर नहीं अगर आपको मिल रहा है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में चले जाइएगा, वहाँ पर आपको ये सारी PDF और सारे लिंक्स मिल जाएंगे। 27 तारीख को अपना रविवार है और ये सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग इसके द्वारा आयोजित होगी ये परीक्षा और इसका नाम है programmer प्रतियोगी परीक्षा 2024। इसमें कोई डाउट नहीं है। ये हमारे रामनिवास मेहता जी जो सचिव हैं UITC के, उन्होंने रिलीज़ किया है ये नोटिफिकेशन। आगे चलते हैं, programmer का जो एग्जाम का लेवल है वो किस तरह से है, आपने अभी तक जितने भी वीडियोस देखे होंगे ना, फॉर श्योर आपने वहाँ पर सुना होगा कि गेट लेवल के एग्जाम आते हैं। और गेट लेवल के एग्जाम क्या होते हैं, मे भी आप में से कुछ लोगों ने गेट का एग्जाम दिया भी होगा, तो बहुत ही हाई लेवल, बहुत ही क्रीमी क्वेश्चंस आते हैं जिनको हम ऐसा नहीं सोच सकते नहीं यार programmer बनना तो बहुत आसान है। बहुत आसान नहीं है, मुश्किल घड़ी है और बहुत मुश्किल रास्ता है, लेकिन मंजिल मिल सकती है अगर हम कोशिश करें तो, क्योंकि अभी हमारे पास समय बहुत है, समय बहुत सफिशिएंट है। यहाँ पर एक तो अपन देखेंगे कि गेट लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, बिल्कुल सही बात है। दूसरा यूजीसी नेट कंप्यूटर साइंस के जो क्वेश्चंस आते हैं, अगर आप में से किसी ने भी कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की तैयारी करी होगी, कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का अगर किसी ने पेपर दिया होगा तो वहाँ पर आपने देखा होगा बेसिक और सीनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का एग्जाम जो हुआ था तो बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आए थे जो बेसिक थे ही नहीं, बेसिक वाले पेपर में भी बेसिक थे ही नहीं, वो भी बहुत हाई लेवल के पेपर थे। वो जो अपना पेपर आया था वो यूजीसी नेट कैटेगरी का आया था, इस लेवल का वो क्वेश्चन आया था। तो अभी क्योंकि ये वैकेंसी 11 साल बाद आई है तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि गेट लेवल तो उसमें होगा ही फॉर श्योर, क्योंकि programmer कोई छोटी मोटी नहीं है। 4800 ग्रेड पे की वैकेंसी है, तो छोटा मोटा हमें यहाँ पर एक्सपेक्ट भी नहीं करना और उस तरह से हमें तैयारी भी नहीं करनी। तो गेट लेवल के क्वेश्चन आएंगे, यूजीसी नेट के आएंगे, और इसके अलावा मैं आपको जितना भी बोलूँ टीजीटी पीजीटी और कंप्यूटर से रिलेटेड जितने भी एग्जाम हुए हैं ना, उनके सारे क्वेश्चन अपन को यहाँ पर करने ही पड़ेंगे, चाहे वो बेसिक हो या एडवांस हो, सब टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर करेंगे जो भी हमारे सिलेबस से मैच कर रहे हैं, यानी जो भी टॉपिक हमारे सिलेबस से मैच कर रहे हैं उनसे रिलेटेड सारे के सारे क्वेश्चंस हमें यहाँ पर करने ही पड़ेंगे। आप मान के चलिए कि 600 से 700 आवर्स आपको देने ही पड़ेंगे इस प्रिपरेशन को, तभी आप इसको एम कर सकते हैं, ठीक है, तभी आप इस चीज़ को, इस एग्जाम को टारगेट कर सकते हैं। अगर आप इतना नहीं कर सकते, आपको लगता है मैं जॉब में हूँ, तैयारी नहीं कर सकता, नहीं कर सकती, तो या तो इसकी प्रिपरेशन छोड़ दीजिए या फिर बहुत स्मार्ट स्टडीज़ आपको करनी पड़ेगी, तब आप कुछ सोच सकते हैं। कुछ कुछ लोग जो जॉब में हैं उनके साथ प्लस और माइनस क्या हो सकता है कि प्लस तो ये हो सकता है कि वो ऑलरेडी IT jobs में हैं और उनके कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा क्लियर हैं उनको, क्योंकि वो प्रैक्टिकली करते आ रहे हैं इन सब चीज़ों को, जावा से बहुत ज़्यादा फैमिलियर है, तो ये उनके लिए प्लस पॉइंट हो गया। लेकिन अगर माइनस की बात करूँ तो माइनस में उनके लिए आ जाएगा थ्योरीज, थोड़ा सा माइनस में उनके लिए हो सकता है, थ्योरीज वाली जो चीज़ें होंगी उनके लिए थोड़ी सी माइनस पॉइंट हो सकता है। एक दूसरा माइनस पॉइंट उनके लिए हो सकता है कि उनको शायद समय नहीं मिलेगा पढ़ाई के लिए। तो अगर आप you are well confident कि हाँ मेरे कॉन्सेप्ट्स बहुत अच्छे हैं, मुझे थ्योरीज पे थोड़ा ध्यान देना है and I will clear this, तो आप इसके लिए जा सकते हैं। बहुत स्मार्ट स्टडीज़ अगर आप करने में यकीन रखते हैं और आप कर पाते हैं तो। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो rpsc programmer का एप्लीकेशन फॉर्म, जैसे कि मैंने आपसे कहा था, ये हमारा 1 फेब से 1 मार्च तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है, तो फिल कर सकते हैं। इसके लिए बेसिक जो नॉलेज आपको चाहिए होगी, या फिर आपको पता ही, क्योंकि कंप्यूटर साइंस वाले बच्चे हैं तो सब कुछ ही पता होता है उनको। तो विजिट करना पड़ेगा अपन को राजस्थान SSO वाली आईडी पर, सॉरी वेब पोर्टल पर। यहाँ पर आपको अपने यूज़र नेम, पासवर्ड और एक आपको यहाँ पर कैप्चा कोड मिलेगा। ये तीनों चीज़ें आप एंटर करेंगे तो आप यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे, ठीक है, आप लॉगिन हो जाएंगे। उसके बाद क्या करना पड़ेगा, सेकंड ऑप्शन आएगा आपके पास, एक लिस्ट खुलेगी आपके पास, उसमें से जो सेकंड ऑप्शन होगा वो ये होगा रिक्रूटमेंट पोर्टल। यहाँ पर जाएंगे तो जितने भी ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट है और जितने भी ऑनगोइंग नोटिफिकेशंस हैं, याद रखना ये चीज़ें आपको ऐसे मिलने वाली है। ये रिक्रूटमेंट पोर्टल जो है, रिक्रूटमेंट ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट का जो सेक्शन है ये आपको इस साइड मिलेगा, ठीक है, यानी कि राइट हैंड साइड, और इस साइड आपको मिलेगा ऑनगोइंग नोटिफिकेशंस का। उससे हमारे को ज़्यादा मतलब था नहीं, नोटिफिकेशन आप लोगों को सब कुछ पता है, इसलिए मैंने सिर्फ पोर्टल वाला स्क्रीनशॉट लिया, रिक्रूटमेंट वाला स्क्रीनशॉट लिया। और यहाँ पर आप देखेंगे जितने भी ऑनगोइंग रिक्रूटमेंट चल रहे हैं उन सब में अगर आपको अप्लाई करना है तो आप कर सकते हैं। तो अपन को तो किस में करना है, सिर्फ 2024 programmer वाले एग्जाम में करना है। यहाँ पर क्लिक करके आप अप्लाई now पे क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद आपके पास फॉर्म वॉर्म खुलेगा और वो सब आपको भरना पड़ेगा। एक चीज़ ध्यान रखिए, क्योंकि SSO ID जब अपन ने बनाई थी ना, कभी कभी कोई एग्जाम दिए होंगे, IA का दिया होगा या फिर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का दिया होगा, तो वहाँ पर अपने ऑलरेडी सारी डिटेल्स भर रखी है। स्टिल आपको एक बार चेक करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है कि वो डिटेल सही है या नहीं है। अगर उसमें लगता है कि कोई भी डिटेल्स है जो मुझे मॉडिफाई करनी है तो आप उसको ऑन the spot कर लीजिए, अदरवाइज बाद में प्रॉब्लम हो सकती है। नेक्स्ट अगर बात करें तो यस, ये एनालिसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये एनालिसिस से आपको आइडिया लगेगा कि यस मैं इस चीज़ के लिए कितना एलिजिबल हूँ, मैं कितना कर पाऊँगी और मेरी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए क्वेश्चंस को लेके। तो देखिए ये मैंने एक फॉर्मेट बनाया है आपके लिए अच्छे से समझने के लिए, समझते हैं। programmer पेपर 2013 कि मैंने कहा 2013 में ही आया था, उसके बाद हमें ज़्यादा एनालिसिस करने के लिए चीज़ें है ही नहीं हमारे पास। 2013 में आया था, उसके बाद आया 2024 में, यानी कि पूरे 11 साल के अंतराल के बाद हमें ये देखने को मिला है। और हम जैसे कंप्यूटर साइंस वाले बच्चों के लिए तो ये मतलब वो हो गया, ब्लेसिंग्स हो गई कि हाँ हमें हमारे लिए भी कोई जॉब्स होती है गवर्नमेंट में। तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट कवर किए गए हैं 2013 वाले एग्जाम में वो है अपना एक तो GK, एक रीजनिंग, DBMS, ये देखिए कंप्यूटर नेटवर्क और कम्युनिकेशन, ओके सैड पार्ट हो गया अपना, और प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट हो गया जिसमें जावा और ये सब चीज़ें हैं। अब देखिए इनके जो क्वेश्चंस आए थे ना पेपर में, पेपर का एनालिसिस है ये, पेपर में जितने जिस चीज़ के क्वेश्चन आए हैं वो सारी चीज़ें ये हैं। तो 10 क्वेश्चन अपने जीके के आए हैं और इनमें से देखो जीके में भी मैं बता देती हूँ, 5 क्वेश्चन अपने आए हैं इंडियन जीके के, ठीक है, और 5 क्वेश्चन अपने आए हैं राजस्थान जीके के, क्योंकि ये पेपर राजस्थान का है, ठीक है, राजस्थान की भर्ती के लिए निकला है, तो इस तरह से आए थे। जो डिफ्रेंशिएट हुआ यहाँ पर यह है कि अगर इंडियन जीके और राजस्थान जीके, अगर आपको लगता है कि आप एग्जाम की तैयारी करते थे तो राजस्थान जीके आपकी थोड़ी बहुत ठीक होगी, तो अगर आप 5 क्वेश्चन भी अटेम्प्ट करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। नेक्स्ट रीजनिंग की बात करते हैं, तो रीजनिंग में भी टोटल 10 क्वेश्चन आए थे। तो 10 क्वेश्चन में भी हमारे पास यहाँ पर जैसे कि 8 क्वेश्चन तो प्रॉपर रीजनिंग के थे, सिंपल टॉपिक्स होते हैं। एक क्वेश्चन अपने आप आया था डीआई का, डेटा इंटरप्रिटेशन का, और नेक्स्ट एक आया था अपना डेटा सफिशिएंसी का। आपको पता होगा ना ये डेटा सफिशिएंट है या नहीं है, इससे क्या निष्कर्ष निकलता है। इस टाइप के जो हमारे क्वेश्चन आए थे वो एक एक ही आए थे, तो ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, और 8 क्वेश्चन आए थे। अब देखो एक चीज़ यहाँ पर सोचने वाली है कि पेपर हमारा था, पेपर में क्वेश्चन कितने थे 120, ठीक है, और ये कितने नंबर का था, 100 मार्क्स का था। तो अगर अपन मान लो हमें नहीं पता, हमें करना ही नहीं है रीजनिंग और जीके, हमें करना रीजनिंग और जीके अपन छोड़ेंगे भी सही ना, तो 20 मार्क्स कम नहीं होंगे, 20 से कम होंगे। अब सोचिए ना 120 क्वेश्चन है और 100 मार्क्स हैं, तो एक मार्क्स से कम ही मिल रहा है एक क्वेश्चन को, तो यहाँ पर 20 नंबर अपने वेस्ट नहीं होने वाले, यहाँ पर आपके कम ही नंबर वेस्ट होंगे अगर आप इस चीज़ को छोड़ते भी है तो। वैसे तो I recommend कि आप नहीं छोड़ें, अगर आप मेरिट के लिए प्लान कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि मेरे सारे कॉन्सेप्ट सही है, मैं कंप्यूटर साइंस में बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर सकता हूँ, कर सकती हूँ और मुझे मेरिट में आने के चांसेस है, तो आप इस दोनों चीज़ों को बिल्कुल भी नहीं छोड़ें, क्योंकि ये आपकी मेरिट में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो DBMS से कितने क्वेश्चन बने थे, तो सीधे सीधे 120 में से 10 और 10 क्वेश्चन निकाल दो, पूरे के पूरे 50 क्वेश्चन अपने बने थे DBMS में। पेपर फर्स्ट की बात है, ये पेपर फर्स्ट की बात है। अगर मैं पेपर सेकंड की बात करूँ तो पेपर सेकंड में भी 4 क्वेश्चन DBMS आए ही थे। तो ऐसा नहीं है कि पेपर सेकंड में आपके पास DBMS के क्वेश्चन नहीं आएंगे, आएंगे, आ सकते हैं कि लास्ट टाइम आए थे। तो ये 50 और ये 4 मतलब 54 क्वेश्चन अपने पास आए हैं DBMS के टोटल मिला के, ठीक है। कंप्यूटर नेटवर्क की बात करते हैं। कंप्यूटर के नेटवर्क की अगर बात करें तो देखिए 20 क्वेश्चन निकल गए, 50 ये हो गए, 70 हो गए, बाकी के 50 क्वेश्चन, पूरे 50 क्वेश्चन अपने पास आए हैं कम्युनिकेशन नेटवर्क के। तो यहाँ पर भी 11 क्वेश्चन अपने पास आए हैं सेकंड पेपर में। अब आप देख लीजिए कितने हो गए, ये 6 क्वेश्चन हो गए अपने पास जो दोनों पेपर में आए हैं। अब नेक्स्ट चलते हैं सेड, जिसमें मैंने कहा था कि इसमें आपका सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग भी इसमें आपके इंक्लूडेड है। यहाँ पर पेपर 1 में 0 क्वेश्चन आए थे, ठीक है, एक भी क्वेश्चन नहीं आया था मतलब, और 36 क्वेश्चन आए थे इस वाले पार्ट में, यानी पेपर 2 में।
सेड के बारे में एक चीज़ बहुत सैड है, वो ये है, सेड का जो ज़्यादातर पोर्शन है वो थ्योरीज है, बहुत सारी थ्योरीज है, बहुत ही ज़्यादा थ्योरीज है उसमें। तो अगर आपको लगता है कि मेरा प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है, अगर आप IT में जॉब कर रहे हैं तो आपके प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट अच्छे होंगे ही, और अगर नहीं कर रहे हैं तब भी प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट को अच्छा करना ज़्यादा ईजी है इसके कंपेरिजन में। और इसका पोर्शन आप यहाँ पर देख रहे हैं तो 36 मार्क्स के हैं। तो इन केस हमें लग रहा है कि सेड में हमें ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना, हमें पढ़ना है। ऑफकोर्स आपको सारी चीज़ें पढ़ने तरह से प्रिपेयर होना है, क्योंकि कंपटीशन हो सकता है बहुत ज़्यादा। कंप्यूटर साइंस वाले बच्चे हैं और खुश होंगे क्योंकि उनके लिए तो वैकेंसीज आती नहीं ना। तो ये 36 नंबर मैं इग्नोर करने के लिए बिल्कुल भी नहीं बोलूँगी, पर फिर भी मैं चाहूँगी कि आप इससे ज़्यादा वेटेज प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट को दें और अपना ध्यान, जो अपना फोकस है वो भी प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट पे ज़्यादा लगाएं। यहाँ पर करीब करीब 70 क्वेश्चन ऐसे हैं, 69 क्वेश्चन है, ठीक है, करीब करीब 70 क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपके प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट के हैं और जो ईजियर भी है। इसके कंपैरिजन में अगर मैं देखूंगी तो ये प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट्स ईजी ही है। अगर आप इस चीज़ का स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं, अदरवाइज आपको सारी की सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं, अब सैलरी और प्रमोशन की बात करते हैं, क्योंकि यही तो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है ना हमारा। हम IT की जॉब्स कर रहे हैं, लाखों रुपए अर्न कर रहे हैं, फिर हम चाहते हैं कि चलो थोड़ा फैमिली को टाइम दिया जाए, दूर बड़े शहरों में शिफ्ट नहीं होके फैमिली के साथ रहा जाए। तो अपन इसके लिए क्या कर रहे हैं, गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो फिर हमें एक चीज़ तो माइंड में आएगी कि जब हम IT की लाखों रुपए की जॉब छोड़ के आ रहे हैं तो यहाँ पर क्या रहेगा भाई। तो ये बहुत ही शानदार वैकेंसी रिलीज करी है गवर्नमेंट ने, और इसमें जो आपका रहने वाला है वो 4800 पे ग्रेड का रहने वाला है। 4800 पे ग्रेड मतलब बहुत ही गजब चीज़ है। इसका जो प्रोबेशनरी पीरियड के बाद आपको कट कुटा के सैलरी मिलेगी वो आपको मिलेगी 31,100 रुपये। इसका कैलकुलेशन भी मैं किसी शॉर्ट में आपको बता दूंगी, तो कोई शॉर्ट अपलोड कर लूँगी कि किस तरह से कैलकुलेट होता है, लेकिन 31,100 रुपये आपको यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है। अच्छा, इससे भी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, इससे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है, कलर थोड़ा सा चेंज, इससे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है कि ये programmer की जो भर्ती है ना वो लेवल 12 वाली भर्ती है ये। यानी कि अगर आप सीधे programmer नहीं लगते हो, अगर किसी आईए की बात करें अपन, इंफॉर्मेशन असिस्टेंट की बात करें अपन, अभी काफ़ी सारे लोगों ने भरा है इंफॉर्मेशन असिस्टेंट, रिजल्ट भी आ गया और अभी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं वो। तो अगर अपन इंफॉर्मेशन असिस्टेंट की बात करें तो इनको क्या करना पड़ेगा, पहले तो इनको असिस्टेंट programmer में प्रमोशन लेना पड़ेगा। असिस्टेंट programmer में ये प्रमोशन लेने के बाद ही, इसके भी 5 साल बाद, मिनिमम 5 इयर्स के बाद आप क्या बन सकते हो, programmer बन सकते हो। यानी इसके भी 5 साल बाद आपको जो प्रमोशन मिलेगा वो आपको मिलेगा programmer का।
ठीक है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि programmer की जो सीधी वैकेंसी आ गई ना, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा, मतलब बहुत अच्छा चांस है, बहुत अच्छा सुनहरा अवसर है ये हमारे लिए कि हम इसकी प्रिपरेशन को अच्छे से जी तोड़ के मेहनत करें और 216 में से सिर्फ एक सीट अपनी पक्की कर लें। क्योंकि हम ऐसा नहीं कर सकते कि पहले आईए बने, फिर उसके बाद एपी पे जाएं प्रमोशन के बाद, फिर एपी के 5 साल बाद हम programmer पे जाएं, ये तो बहुत लेंथी प्रोसेस हो जाएगा। और फिर programmer के बाद जो प्रमोशन वाले हैं उसके लिए तो ज़िंदगी ही निकल जाएगी और क्या पता हम वहाँ पर पहुँच भी नहीं पाए। तो इसलिए इंफॉर्मेशन असिस्टेंट का अगर आपने एग्ज़ाम दिया है, टाइपिंग की तैयारी करें तो बेस्ट ऑफ लक, बहुत अच्छा करें आप उसमें और बहुत ही बढ़िया है। लेकिन अगर आप एलिजिबल हैं एजुकेशनल क्राइटेरिया वाइज तो programmer की वैकेंसी को भरना नहीं भूलें। अब देखिए, मैंने जैसा कि आपको बताया कि यहाँ पर एपी रहना पड़ेगा आपको, असिस्टेंट programmer रहना पड़ेगा के 5 साल के बाद। उसके 5 साल के बाद आपको क्या मिलेगी, पोस्ट programmer की। समझ में आ गया? अब अगर programmer से अपन को एससीपी बनना है, ठीक है, यानी डिप्टी डायरेक्टर बनना है, तो इसके लिए भी हमें जो टाइम लगेगा वो 5 साल का लगेगा। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। अगर इससे देखो, एससीपी मतलब एनालिस्ट कम programmer, यानी एनालिस्ट भी होंगे वो programmer, तो programmer का जब प्रमोशन होगा तो वो एससीपी बन जाएंगे, यानी कि एनालिस्ट कम programmer बन जाएंगे, जिनको अपन डिप्टी डायरेक्टर भी कहते हैं। उसके लिए भी 5 साल लगेंगे, ठीक है। यहाँ पर भी आपको 5 साल लगेंगे, यानी कि आपको एससीपी से सिस्टम एनालिस्ट बनने के लिए है, जेडी भी बोलते हैं इसको, तो सिस्टम जॉइंट डायरेक्टर बोलते हैं इसको, फुल फॉर्म इसका जेडी का जॉइंट डायरेक्टर है। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको रिटर्न में भी पीडीएफ में प्रोवाइड करवा दूंगी। सिस्टम एनालिस्ट बनने के लिए भी आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर 5 साल लगेंगे आपको, फिर आपको प्रमोशन मिलेगा। तो 5 साल 5 साल, ठीक है। अब अपन बात करते हैं सिस्टम एनालिस्ट से, यानी जेडी से हमें एडिशनल डायरेक्टर बनना है। एडिशनल डायरेक्टर बहुत बड़ी पोस्ट होती है, लेवल 20 वाली पोस्ट होती है ये। तो इसके लिए भी आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से यहाँ आने के लिए भी आपको 5 ईयर्स लगेंगे, ठीक है। 5 ईयर्स लेंगे तो कितने साल आपको देने पड़ रहे हैं यहाँ पर, तब जाके आप टेक्निकल डायरेक्टर। और पहली बात तो मैं एक चीज़ बता देती हूँ, programmer का जो प्रमोशन होता है, अभी मेरे को क्योंकि इन्फॉर्मेशन मिली थी, कुछ फ्रेंड्स हैं जो programmer में लगे थे 2013 में, और अभी उनको जो प्रमोशन मिला है एससीपी पे, यानी कि एनालिस्ट कम programmer पे उनको प्रमोशन तो मिला है, लेकिन उनको 10 साल बाद मिला है, तो इसकी कोई गारंटी नहीं है, बट ये प्रोविज़न है, होना तो इसी के अकॉर्डिंग चाहिए, ठीक है, क्योंकि अब इसी के अकॉर्डिंग होना चाहिए, फिर भी नहीं हुआ तो उसके पीछे भी कुछ रीजन है जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। अब अपन बात करते हैं जेडी से लेके एडिशनल डायरेक्टर तक, तो यहाँ पर भी अपन को 5 साल का जो प्रमोशन मिलने वाला है 5 साल बाद मिलने वाला है। यहाँ से यहाँ आने में आपको 5 साल नहीं देने पड़ेंगे, यहाँ से यहाँ आने में आपको 3 इयर्स के बाद आप बन सकते हैं टेक्निकल डायरेक्टर, जो सबसे बड़ी पोस्ट होती है। किन किन विभागों में इनकी भर्ती होती है, क्या मुझे कोई गांव में तो पोस्टिंग नहीं मिल जाएगी, किसी शहर में ही मिलेगी ना, मेरे शहर से कितना दूर होगा, इन सब बातों पे भी हम चर्चा करने वाले हैं। पर एक बार ये देख लेते हैं कि टेक्निकल डायरेक्टर जो होंगे, यानी कि लेवल 21 बहुत ही ज़्यादा मतलब हद्दी बहुत ज़्यादा अच्छी सैलरी पैकेजेस यहाँ पर होंगे और पर्क्स भी बहुत अच्छे होंगे, पर्क्स एंड हाइक्स। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, 3 साल का वेट करना पड़ेगा। पर एक चीज़ है इन सब में कि आप ये मत काउंट कर लो, हाँ मैम 5 साल, 10 साल, 15 साल और 18 साल, 18 साल में मैं यहाँ तक पहुँच जाऊँगा या पहुँच जाऊँगी, ऐसा नहीं होगा। यहाँ से इस पोस्ट से आपको पूरा यहाँ तक आने के लिए 25 साल का गैप अनिवार्य है, यानी 25 साल बाद ही कोई टेक्निकल डायरेक्टर बन सकता है। अब आप पूछेंगे ऐसा कैसे, आपने तो काउंटिंग बताई है, क्योंकि प्रोविज़न तो यही है, लेकिन यहाँ तक आते आते मैंने कहा ना कि कुछ लोग होते हैं जो programmer से ऐसे भी बन जाएंगे, इसके बाद के प्रमोशन होंगे ही नहीं। अब वो प्रमोशन किस हिसाब से होते हैं, क्योंकि पोस्ट कम होती होती जाती है। programmer की पोस्ट है 216, हो सकता है एससीपी की कम हो, हो सकता है 16 ही हो। 16 में से पता नहीं कितनी पोस्ट सिस्टम एनालिस्ट के लिए हो, जेडी के लिए हो, एडिशनल डायरेक्टर के लिए हो, टेक्निकल डायरेक्टर के लिए हो। तो इनके प्रमोशंस जो होंगे वो मेरिट के आधार पे होंगे, यानी कि programmer में आपने कितना ज़्यादा अच्छा परफॉर्म किया है, उसमें आपकी मेरिट लिस्ट क्या रही है, और कार्यकाल के दौरान यानी जो आपका जॉब ड्यूरेशन रहेगा उसके दौरान आपका बिहेवियर, आपका वर्क किस तरह से रहा है, इन सब का फ़र्क पड़ेगा इन तीनों प्रमोशंस पे। तो अगर आप मेरिट को एम कर रहे हैं ना, तो बेशक मैं आपसे यही कहना चाहूँगी कि अगर आप programmer में मेरिट को एम कर रहे हैं तो आप सीधा सोचें कि मुझे टेक्निकल डायरेक्टर बनना है, भले 25 साल बाद में टेक्निकल डायरेक्टर सबसे बड़ी पोस्ट होती है और इस पर मुझे जाना है, और इस पे जाने के लिए मुझे जो जो तैयारियां करनी है वो पहले से ही आपका जो प्रोफाइल के साथ आपने किस किस तरह से काम किया है, कार्यालय में आप लोगों के साथ कैसा बिहेवियर रहा है, ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं। इसके अलावा आपकी मेरिट बहुत ज़्यादा मैटर करेगी, तो अगर आप मेरिट एम कर रहे हैं तो आप इसको एम कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। programmer की जो जॉब है, के जो डिपार्टमेंट्स हैं वो कहाँ कहाँ होंगे। मैंने कहा ना, जो लोग सीरियस है इस चीज़ के बारे में, उन्होंने बेशक इसके बारे में सोचा ही होगा कि मेरी जो जॉब लगेगी कहाँ लगने वाली है, कहीं किसी गांव में तो नहीं लग जाएगी, मैं तो IT field में हूँ, IT में मैंने जॉब किया है, या फिर मेरे तो जॉब के सपने ऐसे थे, मैं अच्छे शहर में रहूँगा, ऐसी कैबिन में बैठूँगा। तो उस केस में क्या होगा, आपके मन में ये प्रश्न आया ही होगा कि जो जॉब है कि जो पोस्टिंग होगी उनके डिपार्टमेंट्स कौन कौन से होंगे। अब ठीक है, पता नहीं क्या हो जाता है। हाँ, तो programmer की जो आपकी जॉब रहेगी उसकी पोस्टिंग के डिपार्टमेंट्स कितने हैं, कहाँ कहाँ है, ठीक है। एक तो है how much, ऐसा क्यों?
ठीक है। तो अपन को जो पोस्टिंग है वो 89 डिपार्टमेंट्स ऐसे हैं जिनमें आपको पोस्टिंग मिल सकती है एज अ programmer. और ये 89 डिपार्टमेंट्स जो हैं इनकी लिस्ट मैं अभी आपको आगे दिखाने वाली हूँ। इनमें सिर्फ programmer ही नहीं, यहाँ पर आपके असिस्टेंट, सॉरी इंफॉर्मेशन असिस्टेंट है और आपके programmer, ये पी से डिनोट कर रही हूँ programmer को, असिस्टेंट programmer, इनकी भी वैकेंसीज, मतलब इनके भी डिपार्टमेंट्स यही है। तो उन डिपार्टमेंट में कितनी जगह खाली है किस पोस्ट के लिए, उसके आधार पर आपका वहाँ पर क्या होने वाला है, पोस्टिंग होने वाली है। चलिए एक बार देख लेते हैं। ये देखिए, ये DITC की ही वेबसाइट से मैंने डाउनलोड किया है। अगर आपको मिल जाता तो बहुत अच्छी बात है। मैंने थोड़ा सा इसको बहुत डिटेल में सर्च किया तब जाके मुझे मिला, और अगर नहीं मिलता तो मैं PDF में से आप ले लेंगे, ले लेना। ये 15/7/2022 का है, रिवाइज्ड है ये, मतलब ये उस वक्त का है लेकिन लेटेस्ट है ये। आपको पता चलेगा कि यहाँ पर जो है कैडर स्ट्रेंथ है वो कितनी है, किस डिपार्टमेंट में कितनी है और उसके प्लेसेस क्या हैं। तो जैसे कि मैंने आपसे कहा कि AP assistant programmer, ठीक है, IA programmer, तो इनके कितनी कितनी पोस्टें किस किस में है। जैसे कि यहाँ के अगर अपन बात करें, अगर अपन फर्स्ट की बात करें DITC Jaipur की, हेडक्वार्टर इसका जयपुर में है, तो फिर इसमें क्या होगा कि जो programmer की पोस्ट है ना वो 60 है। तो अगर आपको लगता है ना कि मेरे को जयपुर मिल जाना चाहिए तो फिर आप मतलब मेरिट आपको अच्छी लानी ही पड़ेगी, मिल तो जाएगा आपको जयपुर, क्योंकि जब पोस्ट है तो मिल ही जाएगा। उसके अलावा 33, 50, 352 इस टाइप से आपको यहाँ पर पोस्ट मिलेगी। programmer की कितनी है, असिस्टेंट programmer की कितनी है, IA की कितनी है, उस तरह से। ये काफ़ी लंबी लिस्ट है, आप एक बार इसको देख सकते हैं। देखिए मैं ये भी दे रखा है कि जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिस है ना, DITC के डिस्ट्रिक्ट ऑफिस है वो कहाँ कहाँ पे है, तो अजमेर में है। अजमेर में आपको कितना SCP बताया ना मैंने कि programmer के बाद आपका एनालिस्ट कम programmer, और एनालिस्ट कम programmer जो होते हैं वो शहर में एक ही होते हैं, जैसे कि अपने जिला कलेक्टर होते हैं, उस तरह से अपन यहाँ पर SCP एक होंगे। आप अकेले राजा बनने वाले हो अगर आप SCP बन जाते हैं तो। अजमेर में यहाँ पर एक ही पोस्ट है। मैंने कहा ना ज़्यादातर सिटीज़ में आप देखेंगे ना एक ही पोस्ट होगी इसकी, यानी शहर में आप इकलौते होंगे जिसकी पोस्ट SCP की पे होगी और आप अकेले राजा हैं वहाँ के। AP वहाँ पर बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे कि असिस्टेंट programmer यहाँ पर 7 है, 6, 7, 5, 4, अलग अलग आपको यहाँ पर नंबर्स मिल जाएंगे, 3 भी मिल जाएंगे, और IA भी आपको कई सारे मिल जाएंगे। लेकिन programmer और SCP ये आपको एक ही मिलने वाला है इन शहरों में, अगर इन शहरों की बात करें तो। आगे चलते हैं तो आगे भी इन्हीं सिटीज़ की, फिर सब पूरी लिस्ट है बहुत अच्छी। अजमेर में भी, अजमेर शहर में कौन कौन सी ऐसे आसपास वाले एरिया हैं जो अजमेर शहर के अंदर आएंगे और उनमें कितनी कितनी पोस्ट है। तो अजमेर के साथ अपन ब्यावर को अलोंग करते हैं, साथ लेते हैं। तो यहाँ पर programmer की एक पोस्ट है, एपी की एक पोस्ट है और एआई की एक पोस्ट है, ठीक है। असिस्टेंट programmer यहाँ का राजा हो सकता है कि ब्यावर में एक ही पोस्ट है। नसीराबाद हो गया, पुष्कर हो गया और विजयनगर हो गया। इसी तरह से अलवर, बारा, भरतपुर, भीलवाड़ा, बीकानेर, बूंदी, चित्तौड़, चूरू, जयपुर, मतलब ये अल्फ़ाबेटिकली दे रखे हैं कि कहाँ कहाँ पर कितने पोस्टिंग है। इससे क्या होगा, ये आपकी मोटिवेशन का सोर्स कैसे हो सकता है, क्योंकि आपको जैसे मैं कोटा से हूँ मान लीजिए, तो मुझे लगेगा कि नहीं यार मेरे को ये एक पोस्ट है और मुझे एक ही तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है ना। programmer, मुझे एक programmer की पोस्ट चाहिए और मुझे मेरा होम टाउन मिल जाएगा। कितनी अच्छी बात है, आपको किसी गांव वगैरह में नहीं जाना पड़ेगा, आपको फैमिली से दूर नहीं होना पड़ेगा। जिन सब चीज़ों के लिए IT वाले बच्चे अक्सर हो जाते हैं अपनी फैमिली से दूर, वो वाली चीज़ें नहीं होंगी। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पर सारे हैं राजस्थान के जितने, उदयपुर, सिरोही, सब कुछ है, तो वो आपको यहाँ से पता लग जाएगा। ठीक है, ये काफ़ी बड़ी लिस्ट है, थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेते हैं क्योंकि काफ़ी बड़ी लिस्ट है। अगर आपको इसको पूरा पढ़ना हो तो आप पढ़ सकते हैं। आपके लिए ये बहुत ही क्लब करके बनाई हुई है सारी पीडीएफ्स, अलग अलग जगह से ढूंढ ढूंढ के डाउनलोड करिए, क्योंकि ये पूरी एक जगह पे कहीं पे भी नहीं है और किसी ने आपको प्रोवाइड कराई भी नहीं होगी। आप देख लेना भले से, अगर किसी के भी पास आपको मिल जाए इतना डिटेल्ड, लेकिन सारी इन्फॉर्मेशन जो भी आपको एज अ programmer नीड है, जिस भी इंफॉर्मेशन की आपको ज़रूरत है कि होगी, वो सारी डिटेल्स आपको इसमें, काफ़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है, ठीक है। ओके, अब बात करते हैं कि मेरा जो जॉब प्रोफाइल होगा, सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि मेरा जो जॉब प्रोफाइल होगा उसमें मुझे क्या करना पड़ेगा। programmer, क्योंकि programmer के नाम से ये पता चलता है कि अभी कंपनीज में अगर आप जॉब कर रहे होंगे, आपके कोई नॉन जॉब कर रहे होंगे, तो आपको पता होगा कि एक programmer का मतलब ही यही होता है कोडिंग करना। पर यही होता है, जो कोडिंग करते हैं वो programmer होते हैं। लेकिन आपको ये बहुत ही ज़्यादा आश्चर्यचकित करने वाला फैक्ट है यहाँ पर कि एज अ programmer आपको कोडिंग नहीं करनी पड़ेगी। यहाँ पर कोडिंग आपको नहीं करनी पड़ेगी, बिल्कुल भी नहीं। तो फिर क्या करना पड़ेगा? अब देखिए इसका जो जॉब रोल है ना, बहुत सारे लोग जो मेरे नॉन हैं, मेरे फ्रेंड्स हैं जो एज अ programmer लगे हुए हैं 2013 वैकेंसी के थ्रू, वो बोलते हैं कि कहीं कहीं पे वर्कलोड है बहुत ज़्यादा, कहीं कहीं पे कम भी है। डिपेंड करता है कि आप कौन से डिपार्टमेंट में हैं और उन डिपार्टमेंट, वो भी मैं बात करूँगी कि उन डिपार्टमेंट के टाइमिंग्स क्या हैं, जॉब के टाइमिंग क्या है आपके, क्या आपको IT की तरह यहाँ पर भी सैटरडे संडे का रिलीफ रहेगा या फिर नहीं रहेगा, ये सारी बातें अपन आगे करने वाले हैं। बट उनसे मैंने बहुत अच्छे से पूछा था और मुझे I am 100% sure of it कि आपको कोडिंग नहीं करनी पड़ेगी या फिर ना के बराबर करनी पड़ेगी, बहुत कम। किसी नीड होगी, कोई नीड होगी, कोई आवश्यकता आ जाएगी तब आपको programmer की कोडिंग, मतलब कोडिंग यहाँ पर करनी पड़ सकती है इस जॉब डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। और वैसे उससे आपको आपत्ति होनी भी नहीं चाहिए कि हम programmer की पढ़ाई कर रहे हैं तो कॉन्सेप्ट तो हमारे अच्छे होंगे ही। दूसरी बात है, कोडिंग तो नहीं होगी, इसका हमें पता लग गया। वेब पोर्टल्स होते हैं जो थर्ड पार्टीज डेवलप करती हैं, ठीक है। अगर आपने एक चीज़ देखी होगी, NIC एक ऐसी कंपनी है, ऐसी थर्ड पार्टी सर्विसेज है जो गवर्नमेंट की वेबसाइट्स बनाती है। आपने देखा होगा nic.results.com या इस टाइप के बहुत सारे आपने चीज़ें देखी होगी। NIC की वेबसाइट्स आप देखेंगे ना, गवर्नमेंट की ज़्यादातर वेबसाइट NIC ही डेवलप करते हैं। वो क्या होगा, थर्ड पार्टी हो गया। तो थर्ड पार्टी जो भी वेबसाइट, वेब पोर्टल्स डेवलप करेंगे उनकी देख रेख एक programmer की जिम्मेदारी होती है। यानी कि एक programmer को जो करना होगा वो सब ये देखना होगा उसमें कहीं कोई एरर तो नहीं आ रही, उसमें कहीं कोई इम्प्रूवमेंट की आवश्यकता है, कुछ चीज़ें ऐसी हो रही है जो <coughs> सॉरी, कुछ चीज़ें ऐसी जो डेटा को ब्रीच कर रही है, इस टाइप की कोई चीज़ें तो नहीं है। तो वो वाले जो जॉब रोल होंगे वो एक programmer के होंगे कि बहुत ही अच्छे हैं। नेक्स्ट चलते हैं, अगर किसी बजट में या फिर कहीं पे भी कोई नया अनाउंसमेंट होते हैं, नए इम्प्लीमेंटेशन होते हैं, वहाँ पर आपको लगता है, यानी कि गवर्नमेंट को लगता है कि एज ए programmer आपसे कुछ अच्छा सा इनपुट ले सकते हैं वो, या फिर कुछ न्यू मॉडल क्रिएट करा सकते हैं, इम्प्लीमेंट करा सकते हैं, डिज़ाइन करा सकते हैं और टेस्टिंग करा सकते हैं, तो आपको याद किया जाएगा एज ए programmer, आप उसके लिए बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने कहा कि काम तो अच्छा करना ही पड़ेगा अगर हमें कहाँ तक पहुँचना है, हाई लेवल तक पहुँचना है तो, ठीक है। भले 25 साल लग जाए लेकिन उस जॉब की फिर कोई और नहीं है। तो ये सारी डिटेल्स थी मेरे द्वारा जो आपको दी गई है। अगर आपको पसंद आती है तो सेशन को लाइक तो कर ही दीजिएगा। और इसके अलावा अगर कोई भी इंफॉर्मेशन ऐसी है जो आपको लगता है कि मेरे को अभी भी कुछ छूटा हुआ है तो वो मुझे कमेंट कर देना, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी फॉर श्योर। और टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया हुआ है, टेलीग्राम का लिंक, टेलीग्राम को ज्वाइन करना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि वहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन, सारी PDFs वगैरह सब कुछ आपको, सारे अपडेट्स वहाँ पर मिल जाएंगे मेरे थ्रू जो भी है। अगर आपको लगता है कि यूट्यूब पे इसकी क्लासेस लगानी चाहिए मैम फ्री, हम IT वाले लोग हैं या फिर हम नॉन IT भी हैं, हम जॉब कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम इतना कोचिंग जाके वहाँ पर प्रिपेयर नहीं कर सकते हैं, लगता है कि नहीं यहीं से कुछ हो जाए तो, या फिर यूट्यूब में मुझे अच्छा अच्छा कंटेंट मिल जाए तो, क्योंकि अभी तक मैंने देखा जितने भी चैनल से कोई भी आपको प्योरली वैसी क्लासेस नहीं दे रहा जिस तरह से देनी चाहिए। और ये बहुत ही डिटेल्ड कोर्स है, यहाँ पर आपको मैं ये भी बताऊँगी किसी सेशन में किसी आकर कि कौन कौन सी बेस्ट बुक्स हैं जो आपको पढ़ लेनी चाहिए।
वो भी मैं आपको बता दूंगी एक बार यहाँ पर। इसके अलावा अपन एक चीज़ मैं आपको बताने वाली हूँ। एक चीज़ ये है, मैंने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था कि इसमें जो वर्किंग आवर्स होंगे वो कितने होंगे। कि कंप्यूटर साइंस वाले बच्चों को तो बहुत ज़्यादा मैटर करता है वर्किंग आवर्स कितने हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं कि पूरे टाइम लगे रहें या क्या, ऐसा नहीं है। तो अब देखो वर्किंग आवर्स कितने होंगे ये दो चीज़ों पर डिपेंड करता है कि आपका डिपार्टमेंट कौन सा है। अगर आप मान लीजिए कि किसी आप मेडिकल डिपार्टमेंट से आते हैं, मेडिकल डिपार्टमेंट में आपकी कोई पोस्टिंग है, मेडिकल डिपार्टमेंट में भी तो होते हैं ना गवर्नमेंट की वेबसाइट्स वगैरह, वहाँ पर अगर आप एज ए programmer नियुक्त होते हैं तो मेडिकल डिपार्टमेंट क्योंकि थोड़ा सा इमरजेंसी वाला डिपार्टमेंट है तो हो सकता है यहाँ पर आपको मंडे टू सैटरडे काम करना पड़े। और टाइमिंग का तो वही हो गया, 9 to 6 हो सकता है, ठीक है, 10 to 6 हो सकता है, 9 to 5:30 हो सकता है, ये सारी चीज़ें होती है। लेकिन अगर किसी आप नॉन मेडिकल या नॉन इमरजेंसी वाले डिपार्टमेंट में है ना, तो वहाँ पर आजकल क्या हो रहा है, अदर डिपार्टमेंट्स, यहाँ पर मैं इसको मेंशन कर देती हूँ। अगर अदर डिपार्टमेंट्स की अपन बात करें ना, तो यहाँ पर जो आपका डेज रहने वाले हैं वो रहने वाले हैं आपके मंडे टू फ्राइडे। हाँ, ऐसा होता है भाई government job, Monday to Friday रहेगा और टाइमिंग आपका सेम ही रह सकता है, 9 to 5:30, 5:30 या फिर 10 to 6 हो सकता है, 10 to 7 भी हो सकता है, वो वेरी कर सकता है डिपार्टमेंट वाइज। लेकिन ये आपके वर्किंग आवर्स रहेंगे। तो मुझे लगता है यार इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी शायद एज अ कंप्यूटर एस्पिरेंट्स मुझे तो नहीं लगती कि कोई होगी। ये बहुत ही अच्छी जॉब है, बहुत ही अच्छा ग्रेड पे वाला स्केल है इसका, काफ़ी अच्छा लेवल है। तो इसकी तैयारी भी फिर उस तरह से उस लेवल पे ही करनी पड़ेगी। अगर आप तैयार हैं इस चीज़ को क्रैक करने के लिए, या फिर आपको लगता है कि नहीं कुछ ना कुछ तो इनपुट मिल सकता है अच्छे से, मैं इस चीज़ को कर सकता हूँ, तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, अपन इसके सेशंस ला सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपसे कहा कि बहुत सारे और भी डाउट होंगे जो शायद मेरे मन में नहीं आए होंगे, आपके मन में आ गए होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो डाउट के बारे में अपन को नॉलेज नहीं है। तो अगर नहीं भी होगी तो एक्सप्लोर कर लेंगे थोड़ा। आप मुझे कमेंट करके बताइए ये वाला सेशन आपके लिए कैसा रहा, और इसके अलावा कोई भी डाउट्स आपके मन में आ रहे हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कमेंट के थ्रू भी मैं आपको रिप्लाई कर सकती हूँ। और अगर मुझे लगेगा कोई ऐसा डाउट है जिसके लिए कोई सेशन लेना ज़रूरी है तो अपन नेक्स्ट सेशन में उसकी चर्चा कर लेंगे। Thank you so much.